नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सुपर फास्ट भयंकर स्पीड में लेकर आ गए ऑप्शन, बहुत ही शानदार gk क्वेश्चन है ये, lucent स्पीड क्वेश्चन है, पिछले 30 साल से बार बार पूछे गए क्वेश्चन है। मेरे हिसाब से कम से कम 30-40 क्वेश्चन बनने चाहिए। देखते हैं कौन कौन 30-40 से ज्यादा प्रश्न सही करके बता पाता है। करते वीडियो को स्टार्ट। भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस काल पर आधारित है? तो भारत का जो राष्ट्रीय पंचांग है वो आधारित है आपका, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा शक संवत पर। ऑप्शन नंबर सी शक काल या शक संवत इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से वह महानतम कुषाण नेता कौन था जो बौद्ध बन गया? तो महानतम कुषाण नेता जो बौद्ध बन गया, इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा आपका Kanishka. Option number C Kanishka यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसने सांची के स्तूप का निर्माण कराया था? तो सांची के स्तूप का निर्माण कराया था, ये चारों जो ऑप्शन है चारों के चारों आपके गलत हैं। सांची के स्तूप का निर्माण करा था अशोक ने। अशोक यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चरक किसके दरबार में प्रसिद्ध चिकित्सक थे? तो जो चरक थे वो थे आपके कनिष्क के दरबार के प्रसिद्ध चिकित्सक। ऑप्शन नंबर डी यहां पर कनिष्क राइट आंसर हो जाएगा। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में पश्चिमी एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर द्वारा भेजा गया राजदूत कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया था किसको? यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका मेगस्थनीज को। ऑप्शन नंबर सी मेगस्थनीज यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। तमिल का गौरव ग्रंथ जीवक चिंतामणि किससे संबंधित है? तो जीवक चिंतामणि ये संबंधित है आपका जैन धर्म से। ऑप्शन नंबर ए जैन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कनिष्क किस वर्ष में राज्य सिंहासन पर आरूढ़ हुए थे? तो कनिष्क जो बैठे थे राज सिंहासन पर, सही आंसर हो जाएगा आपका 78 ईस्वी में। Option number B right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने और कब पहली बार अशोक के शिलालेखों का अर्थ स्पष्ट किया था? तो अशोक, अशोक के शिलालेख को पढ़ने में, उसका अर्थ स्पष्ट करने में 1837 का वो साल था और उन व्यक्ति का नाम था James Prinsep. Option number C यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। संगम युग का संबंध कहां के इतिहास से है? तो संगम युग का संबंध है आपके तमिलनाडु से। ऑप्शन नंबर सी तमिलनाडु सही आंसर हो जाएगा। तमिलनाडु राज्य की राजधानी का नाम बताइए और वहां पर सीएम कौन है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। राजधानी तमिलनाडु क्या है और सीएम कौन है। कुषाण काल में भारतीय और ग्रीक शैली के मिश्रण से विकसित कला शैली को किस नाम से जाना जाता है? तो कुषाण काल में भारतीय और ग्रीक को मिलाकर बनी थी, यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका गांधार कला। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है, गांधार कला। संगम काल में रोमन व्यापार का केंद्र क्या था? तो संगम काल में रोमन व्यापार का केंद्र था मुसीरी। ऑप्शन नंबर यहां पर डी मुसीरी राइट आंसर हो जाएगा।
कलिंग के विरुद्ध अशोक के अभियान की जानकारी का मुख्य स्रोत निम्नलिखित में से क्या है? तो कलिंग के विरुद्ध अशोक का जो अभियान था उसका मुख्य स्रोत आपका क्या है? सही आंसर हो जाएगा शिलालेख नंबर तेरह। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा शिलालेख नंबर तेरह। राजा खारवेल किसके छेदी वंश के महा महानतम शासक थे? तो राजा खारवेल, ये आपका सही आंसर हो जाएगा, कलिंग के थे और ये चेदी वंश के महानतम शासक थे। कलिंग खारवेल के लिए जाना जाता है, option number B right answer है। मौर्य वंश के तत्काल बाद किस वंश ने आकर मगध राज्य पर शासन किया था? तो मौर्य के जस्ट बाद आए थे ऑप्शन नंबर बी शुंग वंश। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। गांधार कला किसके अधीन फली फूली थी? तो जो गांधार कला शैली थी ये फली फूली थी कुषाण काल में। Option number A right answer हो जाएगा। कुषाण वंश के प्रसिद्ध राजा का नाम बताइए। तो कुषाण वंश के प्रसिद्ध राजा का नाम यहाँ पर जो ऑप्शन दिए Kanishka, option number A Kanishka right answer हो जाएगा। किस शिला राजा देश में अशोक ने कलिंग युद्ध के हताहतों का उल्लेख किया है और युद्ध त्याग की घोषणा कर दी थी? तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा इसके लिए? इसके लिए सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी, शिलालेख नंबर तेरह इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अशोक ने समूचे भारत और सिलोन में बौद्ध धर्म का प्रचार किस प्रकार किया था? तो बौद्ध धर्म का प्रचार किया था धर्म महापात्रों को भेजकर। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। मौर्य दरबार में ग्रीस के राजदूत का क्या नाम था? तो मौर्य के दरबार में ग्रीस के जो राजदूत थे उनका नाम था मेगस्थनीज। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। बिंदुसार के शासन के दौरान अशांति कहां पर थी? तो बिंदुसार के शासन के दौरान अशांति तक्षशिला में थी। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर है। सातवाहन का सबसे बड़ा शासक कौन था? तो सातवाहन का सबसे बड़ा शासक गौतमीपुत्र शातकर्णी। ऑप्शन नंबर यहां पर बी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अर्थशास्त्र के लेखक किसके समकालिक थे? तो अर्थशास्त्र के जो लेखक थे वो समकालिक थे आपके चंद्रगुप्त मौर्य के। Option number B Chandragupta Maurya यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहां व्यतीत किए थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन, यहां पर सही आंसर हो जाएगा, श्रवणबेलगोला में व्यतीत किए थे। ऑप्शन नंबर यहां पर डी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। बौद्ध धर्म का संरक्षण कुषाण शासक कौन था? तो बौद्ध धर्म का संरक्षक कुषाण शासक कनिष्क था। ऑप्शन नंबर यहां पर सी कनिष्क राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा शासक कुषाण वंश से संबंधित था? तो यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं इसमें से कुषाण वंश से संबंधित आपका जो है सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए।
खडफिसेस ऑप्शन नंबर कडफिसेस वन, यहाँ पर option number C printing mistake है, खडफिसेस यहाँ पर सही आंसर है। किस भारतीय शासक ने कलिंग का युद्ध लड़ा था? तो कलिंग का युद्ध लड़ा गया था अशोक के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी अशोक यहाँ पर राइट आंसर है। गांधार कला किन दो कलाओं का संयोजन है? तो गांधार कला मिली है आपकी हिंद और यूनानी कला से, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, हिंद और यूनानी कला। सातवाहन साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? तो सातवाहन साम्राज्य के संस्थापक थे आपके शिमुक, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर शिमुक राइट आंसर हो जाएगा। अशोक के शिलालेख पर किस लिपि का प्रयोग नहीं प्रयोग किया गया है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा अशोक के शिलालेखों पर, ऑप्शन नंबर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा ए ब्राह्मी लिपि। यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है, ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया गया है, option number A right answer हो जाएगा। संगम साहित्य के संरक्षक कौन थे? तो संगम साहित्य के संरक्षक आपके पांड्य थे, ऑप्शन नंबर सी पांड्य यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। मौर्य साम्राज्य की राजधानी कहाँ पर थी? तो मौर्य साम्राज्य की राजधानी आपकी पाटलिपुत्र थी, ऑप्शन नंबर ए। पाटलिपुत्र का अभी का नाम बताइए, अभी पाटलिपुत्र कौन सा शहर है, कौन से शहर का प्राचीन नाम पाटलिपुत्र था? निम्नलिखित में से कौन सा कनिष्क के राजवैद्य थे? तो यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं इसमें से चरक कनिष्क के राजवैद्य थे, option number C right answer हो जाएगा। अशोक किस राजवंश के राजा थे? तो जो अशोक थे, सम्राट अशोक, ये मौर्य राजा थे, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा, मौर्य राजवंश के राजा। भारतीय कला का वह कौन सा स्कूल है जो ग्रीको रोमन बौद्ध आर्ट के नाम से भी जाना जाता है? तो इसको कहा जाता है ऑप्शन नंबर सी गांधार कला, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। संगम युग का तोलकप्पियम डैश साहित्य का सबसे बड़ा कार्य है, तो ये किससे संबंधित था? ये संबंधित था आपका तमिल से, ऑप्शन नंबर यहां पर ए तमिल इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। धम्म की शिक्षा देने के लिए अशोक ने किन पदाधिकारियों की नियुक्ति की थी? तो धम्म के लिए अशोक ने नियुक्त किया था धम्म महामत, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। नंद राजवंश का संस्थापक कौन था? तो नंद राजवंश का संस्थापक यहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं महापद्मनंद, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। भारत सरकार के प्रतीक में निम्नलिखित में से कौन मौर्य वंश से अपनाया नहीं गया है? तो यहां पर जो ऑप्शन दिया गया है इसके अनुसार सही आंसर हो जाएगा आपका सत्यमेव जयते, ये मौर्य वंश से अपनाया नहीं गया है। बाकी सांड, घोड़ा और चार शेर ये मौर्य वंश के हैं। निम्नलिखित शासकों में से किसके लिए एका ब्राह्मण प्रयुक्त किया गया है? तो एका ब्राह्मण ये वर्ड प्रयुक्त किया गया है आपका ऑप्शन नंबर गौतमी पुत्र सातकर्णी के लिए, ऑप्शन नंबर यहां पर डी सही आंसर है। यूनानी राजदूत मेगस्थनीज इनमें से किस शासक के दरबार में था? तो जो मेगस्थनीज था वो था आपका चंद्रगुप्त के दरबार में, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा।
निम्नलिखित में से किसकी जानकारी अशोक के शिलालेखों से मिलती है? तो आपको बता दें जीवन व्रत की आंतरिक नीति, विदेश नीति, इन सभी की जानकारी अशोक के शिलालेखों से मिलती है। तो यहाँ पर सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी विकल्प सही हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ग्रीक यूनानी लेखकों द्वारा अग्रमीज या जेंडरमीज किसे कहा गया है? तो ये वर्ड यूज किया गया है आपका धनानंद के लिए, ऑप्शन नंबर यहां पर डी इस प्रश्न के लिए, धनानंद इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारतीय नेपोलियन की उपाधि किसे दी गई है? तो भारतीय नेपोलियन की उपाधि दी गई है आपकी समुद्रगुप्त को, option number B right answer हो जाएगा समुद्रगुप्त। उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हो गया था वो कौन सा विश्वविद्यालय था? तो उत्तर गुप्त युग, युग में ऑप्शन नंबर यहां पर सी नालंदा विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हो गया था, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। पहला ज्ञात गुप्त शासक कौन था? तो सबसे पहला ज्ञात गुप्त शासक ऑप्शन नंबर ए श्रीगुप्त था, option number A right answer है। आयुर्वेद के वैद्य चिकित्सा का भगवान किसे मानते थे? तो चिकित्सा का भगवान माना जाता था ऑप्शन नंबर सी धन्वंतरी को, ऑप्शन नंबर यहां पर सी इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। आर्यभट्ट और वराहमिहिर के सुविख्यात नाम किसके युग के साथ संबंधित हैं? तो आर्यभट्ट और वराहमिहिर ये दोनों गुप्त वंश के साथ संबंधित हैं, ऑप्शन नंबर यहां पर ए गुप्त वंश राइट आंसर है। रोमन साम्राज्य के साथ भारत का व्यापार रोम पर किसके द्वारा आक्रमण के साथ समाप्त हो गया था? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा हूणों के द्वारा आक्रमण के बाद समाप्त हो गया था, ऑप्शन नंबर सी। चीनी यात्री फायांग किस गुप्त शासक के शासनकाल के दौरान भारत आया था? तो ये आया था आपका चंद्रगुप्त द्वितीय के कारण के शासनकाल में, option number C right answer है। इलाहाबाद के स्तंभ में किसकी उपलब्धियां उत्कीर्ण हैं? तो इलाहाबाद के स्तंभ में समुद्रगुप्त की उपलब्धियां उत्कीर्ण हैं, ऑप्शन नंबर बी। इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख किसने बनवाया था? तो ये बनवाया गया था हरिषेण द्वारा, option number A right answer है।